आज की इस video में हम बताएंगे realme narzo 30 Pro 5G में आप कॉल रिकॉर्डिंग कैसे कर सकते हो। बेसिकली दो तरीके से आप कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो, पहला तो ऑफिशियल तरीका, दूसरा है अनऑफिशियल तरीका। ऑफिशियल तरीके से करोगे तो सामने वाले को पता चल जाएगा कॉल रिकॉर्डिंग हो रहा है, लेकिन वॉइस जो है काफ़ी एच डी क्वालिटी में मिलेगा आपको। अनऑफिशियल तरीके से करोगे तो आपका कॉल रिकॉर्ड भी हो जाएगा ऑटोमेटिकली और सामने वालों को पता भी नहीं चलेगा। दोनों ही तरीके के बारे में इस video में बात करेंगे, लेकिन पहले पहले वाले तरीके के बारे में बात कर लेते हैं। इसके लिए आपको को डायलर पैड को ओपन कर लेना है। डायलर पैड को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको किसी को भी कॉल कर लेना है, या फिर कोई आपको कॉल करता है तब भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। कॉल करते ही आप कॉल रिकॉर्डिंग कर पाओगे, या फिर आपको भी कॉल करता है तो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। यहाँ पे आप नीचे रिकॉर्ड का ऑप्शन देख सकते हो, लेकिन अभी जो है ये रिकॉर्ड का ऑप्शन हम टच नहीं कर पाएंगे क्योंकि कॉल अभी रिसीव हुआ नहीं है। क्योंकि जब भी कॉल रिसीव होगा तभी हम रिकॉर्ड का ऑप्शन जो है वो टैप कर पाएंगे। तो अभी कॉल रिसीव हो गया है तो रिकॉर्ड का ऑप्शन जो है इनेबल हो गया है। अभी जस्ट हम इसे टैप करेंगे तो कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन इसमें दिक्कत क्या है कि अगर हम इसे टैप करेंगे तो कुछ ऐसा आपको सुनाई देगा, तो ये सुनाई देता है, इसीलिए सबको पता चल जाता है कि कॉल रिकॉर्डिंग हो रहा है।
Call is now being recorded.
तो यही इसका दिक्कत है, बाकी कोई भी दिक्कत इसमें नहीं है। बहुत अच्छा एच डी क्वालिटी का वॉइस जो है इसमें रिकॉर्ड होता है। अगर आपको पता नहीं है कहाँ से वॉइस को वापस सुना जा सकता है तो फिर से डायलर पैड को ओपन कीजिए और यहाँ पे जाके यहाँ से वॉइस को आप वापस से सुन भी सकते हैं। अगर आप दूसरा वाला तरीका इस्तेमाल करना चाहते हो जिससे किसी को पता ना चले आप कॉल रिकॉर्ड कर रहे हो और आपका कॉल जो है ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड भी हो जाए, मैनुअली आपको रिकॉर्ड ना करना पड़े, जो कोई भी कॉल आपके पास आए या फिर आप किसी को कॉल करें तो वो ऑटोमेटिक रिकॉर्ड हो जाए, तो इसके लिए जस्ट आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है। यहाँ पे जाने के बाद आपको सर्च करना है कॉल रिकॉर्डर। जैसे ही आप कॉल रिकॉर्डर सर्च करोगे बहुत सारे एप्लीकेशंस आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, लेकिन सभी एप्लीकेशंस यहाँ पे काम नहीं करते हैं। ये वाला एप्लीकेशन जो मैंने खुद ट्राई किया है, ये वाला एप्लीकेशन जो है काम करता है। तो जस्ट आपको इस वाले एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। इसका ज़्यादा कोई आपको एम बी नहीं है, तो एप्लीकेशन इंस्टॉल होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। जस्ट इंस्टॉल होने के बाद आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको एग्री कर देना है। जैसे एग्री करेंगे गिव परमिशन का ऑप्शन आएगा, जस्ट आपको गिव परमिशन कर देना है। उसके बाद इसको जो है व्हेन यूजिंग द ऐप कर देना है, अलाउ कर देना है, अलाउ कर देना है, अलाउ कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन जो है ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसको आप पहले आपको टर्न ऑन पे टैप करना है। जैसे आप टर्न ऑन पे टैप करोगे आपको इस वाले सेटिंग में ले आएगा एक्सेसिबिलिटी का। तो जस्ट आपको नीचे आ जाना है स्क्रॉल करके। अभी नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा कॉल रिकॉर्डर का, जस्ट आपको यहाँ पे टैप करके यहाँ पे इसको इनेबल कर देना है। इसको इनेबल करने के बाद ही जो है ये कॉल रिकॉर्डर काम करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। अभी बैक कर देना है, फिर से बैक कर देना है, फिर कॉल रिकॉर्डर में आ गए हैं, नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट करेंगे फिर से नेक्स्ट कर देना है, फिर से नेक्स्ट कर देना है, अब डन पे टैप करना है। तो भी हमारा जो कॉल रिकॉर्डर है बिल्कुल रेडी हो गया है। हम जस्ट होम बटन को प्रेस करेंगे या फिर हम बैक बटन को भी प्रेस कर सकते हैं। अभी हमारे पास कोई भी कॉल आता है या फिर हम किसी को कॉल करते हैं तो वो वाला कॉल जो है रिकॉर्ड हो जाएगा। तो चलिए किसी को कॉल करके देखा जाए। तो हम यहाँ पे किसी को कॉल कर लेते हैं।
कॉल कट करने के बाद सिंपली हमें वापस उस एप्लीकेशन को ऑन कर लेना है। एप्लीकेशन को ऑन करते ही देखेंगे यहाँ पे कॉल जो है रिकॉर्ड हो गया है। यहाँ पे टच करते ही अगर हम इसको प्ले करेंगे,
हेलो।
हाँ सुनाई दे रहा है सही से?
हाँ सुनाई दे रहा है।
तो देखा आपने, दोनों ही साइड का कॉल बहुत ही अच्छे से रिकॉर्ड हुआ है। video पसंद आया तो लाइक करके comment करके ज़रूर बताइए।